पूरे विश्व के अकित अत्मन बड़ी ही श्रद्धा और विश्वास दे लेते हैं लेकिन वही एक घटना सामने आई है जा हज़र बाबा ताजुतिन रह्मत अले के सचाता नशिन सेयद तालिब बाबा को पाकिस्तान से तैरी के तालिपान की जानिफ से धंकी बरी पत्रा जिसके चलते उन्होंने पुलिस आईते से सुरक्षा का निविदन क्या है जब इस मसले में बेसियंग की टीम ने सयद तालिब बाबा से बाक्चित की उस वक्त उन्होंने बताया कि पिछले कई तिनों से उन्हें पाकिस्तान से तैरी के तालिपान की जानिफ से निरंतर ध जंकर्टना से उन्हें आया है जहाँ बाबा को इस एति की बाद जान्सिम आनी दंख की मिली है तो वही उनकी परिवार को भी खत्म करनी की बाद संभदीत पत्र में की गई है जिसके चलते सीद तालिब बाबानी देश की ग्रुह मत्री अमिश शाह साथी राचकी ग्रुह मत्री एवं उप्मुख्य मत्री देविंड पर्णवी से भी इस संभन में निवेदन किया जा उन्होंने पत्र की मात्रिम से सुरक्षा प्रदान करने की बात गई है लेकिन अभी तक कोई भी सुरक्षा से ताली बाबा को नहीं मिली है जिसकारण उन्होंने नाखपुर के प्रदान करने का निवेदन क्या है मेरा नाम से तालिफ ताजी है मैं बारगाए सरकार ताजुल उलिया हजरत बाबा से नहुम्मत ताजुदिन रह्मत अलाए का परपूता हूँ और यूसुप बाबा साहिब सज्जादा नशीन का बेटा हूँ और मुझे आज फिर से तहरी के तालिबान के संगठन की जानिब से फिर से चेटाउनी भरा एक लेटर आया है ये लेटर देखि आप ये गाजी भाई करके इसमें नाम लिखा हुआ है और ये लेटर मुझे आया है और इसके अंदर बाएक आदा छिताउनी दी गई है कि इसके पहले भी हमने लेटर प्रापत आपको गीये है और उसके अंदर में बोला गया है कि कि ये इद बाद मुझे मारा जाएगा मेरी फैमिली और मुझे सब को थ्रेट दिया जाएगा तो मैं और ये अमिश्या साहब ने भी मुझे ओर्डर प्राप की है मेरे घर पे लेटर आया है मिश्या साहब का मुझे सुरक्षा देने के लिए तो मैंने कमिशनर साब को भी ये लेटर की कौपी दिया है और फंडवीस साब को भी लेटर की कौपी दिया है फंडवीस साब ने भी मुझे परसु बोला है कि मैंने कमिशनर साब को बोल दिया है आपको सुरक्षा मिलेगी और अभी तक के मुझे सुरक्षा प्राप्त नहीं हुई है और मैं कमिशनर साप से निवेदन करता हूँ के मुझे सुरक्षा प्रदान करे आप जो मुझे अमिशा साप का जो लेटर आया है और फंडवी साप ने भी आपको कहा है तो मैं आपसे निवेदन करूँगा कि मेरी सुरक्षा प्रदान करे मेरे घर की सुरक्षा प्रदान करे मेरी फैमिली के लिए सुरक्षा प्रदान करे और मैं जितने भी डिपार्डमेंट के लोग है सबसे यही कहूँगा कि कोई कोई मंत्री को कोई नेता को ये लेटर आता है तो उसके लिए अभी तक के पूरा इंडिया में बावाल हो जाता है उसको अभी तक के पूरी हर चीज की फैसलिटी उनको मिल जाती है मैं तो एक संद इंसान हूँ और एक धर्मिक इस्तलगा एक ताजुदिन बाबा का पर पोता हूँ तो मैं भी एक संद इंसान हूँ तो मुझे भी आए दिन थ्रेट होता है आए दिन मेरे उपर भी लेटर आते है धमकी बरे आए दिन कभी हमले हो जाते है तो मैं नाकपूर क कमिशनर साप से फंडवी साप से फिर गुजारिश करूँगा कि मेरी सुरक्षा मुझे दी जाए क्यूंकि एक दिन बाद ईद है तो हमारे से मिलने के लिए लाखों से लोग मिलने आते हैं हमारे घर के उपर हमसे मिलने के लिए और मुझे हर स्टेज में नाकपु पुरे महर कराश के हर स्टेज में जाना होता है धार्मिक कारेकरमों में भी तो मुझे हर जगा ठ्रेट रहती है तो मैं निवेदन करूंगा कि कि मुझे सुरक्षा परदान करे जैहिन जैमाराष्ट्र और आप तमाम लोगों की न्यूज वालों से भी मैं यही कहूंगा कि आप लोग भी इस चीज को नाकपूर कमिशनर साब और फंडविस्ता आप तक के पहुचा आए और उनको हमारे लिए सुरक्षा के लिए निवेदन करे धन्यवाद जैहिन जैमाराष्ट्र देश विकास की और आगे बढ़ रहा है जा देश की जनता कोन दिर्भै जिवन और सबल स्थ में आगे बढ़ाने का जिम्मा देश की ओधिदारों ने उठाया है बरहाल देश में घट रही ऐसी घटनाओ के जलते बयावस्तिती निर्वान होने की संभाव ना है क्योंकि देखा जाए तो इन कुछ महिनों में शहर में वार्दातों की संक्या बढ़ रही है और से अग्षा प्रदान करते है क्या कैमरा परसन अजित कुवर के साथ मनिश देमरी की रिपूर 4. Special Early Bird Discount till 25th March Enroll now, for more details, call